दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को SBI Bank और L&T Ltd के साथ में टोटल में 15 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Stoic Industries Limited. Stoic Industries का जो शेयर प्राइस है 2644 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 17 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 17 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Grover and Well India Limited. Grover and Well India का जो शेयर प्राइस है 196 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आपके सभी के सभी शेयर्स यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस बोनस को भी देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है, because ये दोनों ही अनाउंसमेंट्स एकदम लेटेस्ट हैं। तो बाद में जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। एक और लेटेस्ट अनाउंसमेंट की बात करते हैं। कंपनी का नाम है कैनरा बैंक। कैनरा बैंक का जो शेयर प्राइस है 573 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में 5 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में कैनरा बैंक के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे 5-5 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को भी देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है कैपरी ग्लोबल। कैपरी ग्लोबल का जो शेयर प्राइस है 924 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे stock bonus and stock split दोनों ही चीजें साथ में अनाउंस करके रखी हैं। बोनस अनाउंस किया गया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद में आपको stock split दिया जाएगा वन इस टू टू के रेशियो से, जिसकी वजह से वो जो आपके दो शेयर्स हैं टोटल में चार शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो अगर आप इन दोनों रेशियोज को साथ में कंबाइंड कर देते हैं तो बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे चार चार शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। बेसिकली आपको आपके हर एक शेयर के ऊपर में तीन शेयर्स नए दिए जाएंगे। एंड इस बोनस एंड स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो फिफ्थ ऑफ मार्च की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है okay play India.
ओके प्ले इंडिया का जो शेयर प्राइस है 209 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस करके रखा है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में 10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे 10-10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो इलेवेंथ ऑफ मार्च की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Promax power limited. Promax power का जो शेयर प्राइस है 140 रुपीस के आसपास में ट्रेड हो रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे Bonus अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ Bonus मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। इन शॉर्ट आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस Bonus को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है, because ये भी एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट है। तो बाद में जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Manorama industries limited. Manorama industries का जो शेयर प्राइस है 1872 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में 5 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो एट्थ ऑफ मार्च की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Kesar India limited. Kesar India का जो शेयर प्राइस है वो थर्टी टू हंड्रेड रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे Bonus अनाउंस करके रखा है सिक्स इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको छह शेयर्स एज अ Bonus मिलेंगे। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो सात शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में छह शेयर्स का Bonus दिया जाएगा। एंड इस Bonus को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Birla precision limited. Birla precision का जो शेयर प्राइस है सेवेंटी थ्री रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है जीरो पॉइंट जीरो फाइव रुपीस का, यानी कि आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में केवल और केवल पांच पैसे का ही डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ February की रहने वाली है।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है SBI, यानी कि state bank of India. SBI bank का जो शेयर प्राइस है सेवन हंड्रेड एंड सिक्सटी रुपीज के ऊपर में चल रहा है एंड SBI Bank की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल करके काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है। इवन मोतीलाल ओसवाल जो है स्टॉक मार्केट के ऊपर में भी लिस्टेड है, तो इसी बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं इंडिया के अंदर में मोतीलाल ओसवाल कितना ज्यादा वेल रिप्यूटेड है। अब मोतीलाल ओसवाल ने जो है SBI Bank के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो एट हंड्रेड एंड सिक्सटी रुपीज का दिया है। तो लगभग सात सौ साठ रुपए से लेकर के आठ सौ साठ रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल एक्सपेक्ट करके चल रहा है SBI Bank के शेयर के अंदर में। अब एक चीज तो आपको मेरे को सबको काफी क्लियरली पता है, SBI Bank के शेयर के अंदर में कोई बड़ी रैली शॉर्ट टर्म के अंदर में तो फिलहाल नहीं आ सकती, because अगर आप हिस्ट्री भी देखेंगे तो SBI Bank का जो शेयर है काफी स्लोली और स्टेडी मूव करता है। एक दिन में या फिर एक हफ्ते दस दिन में इतना ज्यादा वॉलेटाइल मूव नहीं आ सकता और ना ही कोई बड़ा अपसाइड मोमेंटम इतना आ सकता है। तो ये जो एट हंड्रेड एंड सिक्सटी रुपीज का टारगेट है ये आपका मिड टर्म का टारगेट रहेगा। तो अगर आप लोग चाहें तो SBI Bank के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। एट हंड्रेड सिक्सटी रुपीज तक का टारगेट आपको मिड टर्म के अंदर में अचीव होता हुआ देखने को मिल सकता है। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है L and T limited. L and T limited का जो शेयर प्राइस है three thousand four hundred and seventy rupees के ऊपर में चल रहा है एंड L&T Ltd की तरफ से भी एक काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। अगेन मोतीलाल ओसवाल जो कि काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है, मोतीलाल ओसवाल ने जो है L&T Ltd के शेयर के ऊपर में भी बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो फोर थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज का दिया है। तो लगभग तीन हजार चार सौ सत्तर रुपए से लेकर के चार हजार दो सौ रुपए तक की एक जो रैली है, एक जो अपसाइड मोमेंटम है वो यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल एक्सपेक्ट करके चल रहा है L&T Ltd के शेयर के अंदर में। अब one of the most valuable companies में से एक है L&T Limited and India की टॉप मोस्ट कंपनीज के अंदर में इसकी गिनती करी जाती है। तो फंडामेंटली फाइनेंशियली तो कंपनी काफी स्ट्रांग है ही है, साथ ही साथ में मार्केट वैल्यू या फिर फेस वैल्यू भी काफी ज्यादा स्ट्रांग है L&T Ltd की। और ये जो फोर्टी टू हंड्रेड रुपीज का टारगेट यहाँ पे बताया जा रहा है मोतीलाल ओसवाल द्वारा, ये भी आपको मिड टर्म के अंदर में अचीव होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो अगर आपका मिड टर्म से लेके लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव है तो आप लोग L&T Ltd और SBI Bank दोनों ही कंपनीज के शेयर्स के ऊपर में आपकी नजर बना सकते हैं। तो जरूर से L&T Ltd के शेयर को भी आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। बाकी L&T Ltd और SBI Bank के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। यही पंद्रह स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था।
अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because फिनो मीडिया के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.